Morning friends, welcome back to your channel MyCute Homegarden. तो आज मैं आपके साथ begonia plant के लिए कुछ caring tips जो है वो शेयर करने वाला हूँ। begonia के लिए सबसे अच्छा फर्टिलाइज़र कौन सा होता है, और वैसे तो ये प्लांट एनुअल होता है और विंटर के अंदर बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग करता है, फिर भी आप इसको पूरे साल जो है वो बचाकर कैसे रख सकते हैं, तो begonia से संबंधित सभी जानकारियां आज मैं आपके साथ जो है वो शेयर करने वाला हूं। तो वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बिना स्किप किए वीडियो को ज़रूर देखिए। तो जो begonia plant है, जिसे हम wax begonia के नाम से भी जानते हैं, एनुअल और पेरिनियल दोनों ही हो सकता है, ये आपकी केयर पे डिपेंड करता है। तो सबसे पहले मैं इसकी केयर की बात करूँ, सोइल। देखिए begonia plant की जो सोइल है वो वेल ड्रेन सोइल होनी चाहिए, क्योंकि begonia जो है वो एक सेकुलेंट फैमिली जैसा ही कुछ प्लांट है जो अपने लीफ और स्टेम के अंदर वाटर को स्टोर करके रखता है, तो उसका जो वाटर रिक्वायरमेंट होता है वो बहुत ज़्यादा नहीं होता है। तो आपको जो सोइल है वो एकदम पोरस सोइल जो है वो बनानी होगी ताकि वाटर जो है वो इजीली इसके अंदर ड्रेन कर जाए। ऐसी सोइल बनाने के लिए आप इसमें सैंड और रिवर सैंड का जो इस्तेमाल है वो ज़्यादा मात्रा में कर सकते हैं। उसके बाद वर्मी कंपोस्ट डाल सकते हैं और कुछ मात्रा में जो है आप गार्डन सॉइल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो 40 40 और 20 का रेशियो आप इसमें इस्तेमाल कीजिए तो आपकी जो मिट्टी है वो पोरस रहेगी और इसके अंदर जो मॉइस्चर है वो भी बना रहेगा और उसकी वजह से आपका जो प्लांट है वो बहुत अच्छी ब्लूमिंग करेगा और अच्छे टाइम तक जो है वो सर्वाइव कर पाएगा। तो ऐसी सॉइल जो है वो मैंने प्रिपेयर की है, पूरी तरह से पोरस मिट्टी है और पोरस मिट्टी का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद मैं बात कर लेता हूँ सनलाइट की। देखिए आपको बता देता हूँ कि ये जो प्लांट है वो विंटर के अंदर बहुत अच्छी ब्लूमिंग करता है, इसीलिए चार घंटे की धूप के बाद ये बहुत अच्छी ब्लूमिंग करना शुरू करता है। तो कह सकते हैं कि चार घंटे, चार से छः घंटे की जो धूप है इसके लिए काफ़ी होती है, लेकिन विंटर के अंदर आप इसको डायरेक्ट सनलाइट के अंदर रख सकते हैं। वैसे इसको इनडायरेक्ट सनलाइट, पार्शल सनलाइट जो है या फिल्टर सनलाइट जो है वो बहुत ही ज़्यादा पसंद होती है। विंटर में धूप बहुत ज़्यादा नहीं होती है, जिसकी वजह से ये डायरेक्ट सनलाइट के अंदर भी सर्वाइव कर सकता है। लेकिन जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ने लगता है, गर्मी की तरफ जाते हैं, तो ये जो प्लांट है वो बहुत ज़्यादा हॉट वेदर के अंदर जो है सर्वाइव नहीं कर पाता है। तो ऐसे में सेव करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसको जो है वो शेड में रख दें अपने बालकोनी वगैरह में, या जो तो दूसरे प्लांट्स हैं उनके नीचे अगर आप इसको रख देंगे तो इस प्लांट को जो है आप सालों साल बचाकर रख सकते हैं। तो डायरेक्ट सनलाइट से आपको इसको बचाना होगा। उसके बाद मैं बात करता हूँ टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी को। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जो प्लांट है इसको ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा पसंद है, तो अगर आप इसको दूसरे प्लांट्स के साथ में रखते हैं या अपनी बालकोनी में रखते हैं तो ये प्लांट अच्छे तरीके से सर्वाइव कर सकता है और चार घंटे की धूप इसके लिए सफिशेंट होती है, लेकिन गर्मियों की डायरेक्ट सनलाइट से आपको इसे बचाना पड़ता है। अगर आपने गर्मियों में और बरसात में इसको बचा लिया तो ये प्लांट जो पूरे साल सर्वाइव कर सकता है, अदरवाइज इसका सर्वाइव करना मुश्किल हो जाता है अगले सीजन तक। इस चीज़ का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब मैं बात करता हूँ वाटरिंग की। देखिए इस प्लांट का जो वाटर रिक्वायरमेंट है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, क्योंकि ये सेमी सेकुलेंट फैमिली से बिलोंग करता है और कुछ कुछ सेकुलेंट जैसा ही होता है। इसके लीफ और स्टेम के अंदर जो है वो वाटर स्टोर होता है, तो वाटर रिक्वायरमेंट काफ़ी कम रहता है। तो पानी जब भी आप इसको डालें तो इस बात का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जब आपकी सोइल ड्राई अप होने लगे और कम से कम दो इंच तक सोइल जो है ड्राई अप ना हो जाए, तब तक आपको इसके अंदर जो है वो पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। अगर आपने इसके अंदर ओवर वाटरिंग की तो ये प्लांट का जो सर्वाइवल है वो काफ़ी मुश्किल हो जाता है। इस बात का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन मॉइस्चर आपको इसके अंदर बनाने रखना है, ह्यूमिडिटी जो है वो मेंटेन करके रखनी है। तो दूसरे प्लांट के साथ रखिए या फिर आप चाहें तो इसको पेबल के किसी ट्रे में थोड़े थोड़े पत्थर डाल दीजिए, उसमें पानी भर दीजिए, उसके ऊपर आप गमला रख सकते हैं, तो ह्यूमिडिटी जो है वो मेंटेन रहेगी, खासकर गर्मियों के मौसम में। और सर्दियों में आप इसको जो है वो सीधा अपनी छत के ऊपर रख सकते हैं। लेकिन पानी देते समय आपको ये बात ध्यान रखना चाहिए कि जो पानी है वो इसकी बेस में डालना है, इसके पत्तों पे किसी भी तरीके से पानी का छिड़काव नहीं करना है। अगर आपने ऐसा किया तो आपके प्लांट पे फंगस लगने का जो खतरा है वो बढ़ जाएगा और जो आपके फ्लावर है, जो लीफ है वो ख़राब हो सकते हैं। तो इस बात का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा आपके लिए ज़रूरी है। उसके बाद मैं बात कर लेता हूँ फर्टिलाइज़र की। देखिए इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या है कि इस प्लांट को जो है वो फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद होती है। अगर आप इसके अंदर फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करते हैं तो ये जो प्लांट है वो बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग करता है। तो फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र के लिए आप मस्टर्ड केक का या फिर डीएपी का इस्तेमाल जो है वो कर सकते हैं। अब मैं बात करता हूँ पिंचिंग की। क्या इस प्लांट को पिंचिंग की ज़रूरत होती है? तो देखिए जो भी डेड लीफ हैं या जो डेड फ्लावर हैं आपको उन्हें निकाल देना चाहिए। ये प्लांट लीफ आपको नज़र आ रही है, देखिए तो ये थोड़ा सा ख़राब हो गया। तो इस तरह के जितने भी डेड लीफ हैं जो बेकार हो जाए उनको रिमूव करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, ताकि जो प्लांट है उसके ऊपर किसी भी तरह का असर ना पड़े इस खराब पत्ते का, नहीं तो दूसरे जो लीफ है वो भी बेकार हो सकते हैं। इस बात का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तो ध्यान से आप चेक कर लीजिए कि यहाँ पर कोई जो है वो बेकार पत्ता तो नहीं है। और अगर फ्लावर की बात करें तो जैसे जैसे इसके फ्लावर जो है वो स्पेंट होने लगते हैं, आप उनको जो है वो रिमूव कर दीजिए ताकि ये अच्छी फ्लावरिंग कर पाए और इसके अंदर जो सीड है वो प्रिपेयर ना हो। अगर आप सीड प्रिपेयर करना चाहते हैं तो फिर इसके डेड लीफ फ्लावर को जो है आपको हटाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है। इस बात का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये बात आप बिल्कुल ध्यान रखिए। मैं कलर की बात करता हूँ तो इसका जो फ्लावर है वो वाइट कलर में, पिंक में, रेड में आपको मिल जाता है और बाई कलर भी फ्लावर आपको इसको देखने को मिल जाते हैं। अब मैं बात करता हूँ देखिए इसके प्रोपगेशन की, तो आपको बता देता हूँ कि जो इसका प्रोपगेशन है वो एक सिंगल लीफ कटिंग से भी हो सकता है, कटिंग से भी हो सकता है और सीड से भी, तीनों तरीके से ही इसका जो प्रोपगेशन है वो किया जा सकता है। अभी जो मैंने लीफ लिया था, अगर मैं उसको नॉर्मली सॉइल के अंदर डाल दूं तो वो प्रोपोगेट होना शुरू हो जाता है, लेकिन आपको प्रोपगेशन जो है वो इस टाइम नहीं करना है क्योंकि अब इसका जो सीजन है वो जा रहा है। तो प्रोपगेशन जो है आप बरसात के बाद करिएगा, अगस्त सितंबर में आप इसका प्रोपगेशन करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। कटिंग से भी आप इसका प्रोपगेशन जो है वो मैंने बताया कि एक छोटी सी आप कटिंग जो है वो ले सकते हैं और उससे आसानी से इसका जो है प्रोपगेशन किया जा सकता है। और जब सीड आ जाए तो सीड से भी आप इसका प्रोपगेशन बहुत ही आसानी से कर पाएंगे। तो ये लीफ मैं आपको दिखा रहा हूँ कि जस्ट इसको सोइल के अंदर ऐसे आप रख देंगे तो कुछ से टाइम के बाद जो है इसमें रूटिंग होने लगेगी और यहाँ से एक न्यू प्लांट जो है वो ग्रो होना शुरू हो जाएगा। बात करूँ कटिंग की तो देखिए एक छोटी सी कटिंग यहाँ से आप ले सकते हैं। मैं कहता हूँ दो से तीन चार इंच की कटिंग भी अगर आप ले लेंगे तो उससे ये जो प्लांट है वो बहुत ही ईजिली प्रोपेगेट हो पाएगा। तो उम्मीद करूँगा कि ये वीडियो आपको पसंद आया है। अगर आपको ये पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thanks for watching my video. We will meet in next video.